नमस्कार, जय हिंद। मैं दीपक अपने YouTube channel DS24 study में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के स्पेशल SCIENCE SERIES में पार्ट फोर होने वाला है। इससे पहले हम तीन पार्ट अपलोड कर चुके हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रहेगा, आप डायरेक्ट जाकर चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ STATIC GK का छत्तीस वीडियो अभी तक हम अपलोड कर चुके हैं, इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, आप डायरेक्ट जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तीन पार्ट में अभी तक हम लोगों ने टोटल चालीस क्वेश्चन कर चुके हैं। आज से हम आगे इकतालीस नंबर से आगे बढ़ेंगे। चलिए बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। चलिए, क्या है सवाल? सोडियम से क्लोरीन की ओर जाने पे परमाणु आकार एटम के साइज में क्या परिवर्तन होगा? सोडियम से क्लोरीन की तरफ जाना है तो पूछ रहा है कि साइज में क्या चेंजेस होगा। इसके लिए पहले आपको सोडियम और क्लोरीन का आपको नंबर ऑफ सेल पता करना होगा कितना होगा। कैसे पता कीजिएगा? सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? ग्यारह। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? सत्रह। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के लिए कैसे लिखिएगा? दो, आठ और एक। ऐसा क्यों लिखते हैं? क्योंकि पहले सेल के होता है, सेकेंड सेल एल होता है, थर्ड सेल एम होता है और फोर्थ सेल एन होता है। तो जो पहला सेल है मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं? दो हो सकते हैं। दूसरे सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आठ हो सकते हैं। तीसरे सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अट्ठारह हो सकते हैं और चौथे सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बत्तीस हो सकते हैं। फार्मूला टू एन स्क्वायर आपको हम बता चुके हैं। यहाँ पे पहले सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम दो डाल चुके हैं, दूसरे सेल में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन आठ डाल चुके हैं, आठ दो दस और एक बच गया तो एक को हम तीसरे सेल में डाल चुके हैं। इसीलिए नंबर ऑफ सेल कितना हो गए? तीन सेल हो गए। सेम देखिए क्लोरीन में, क्लोरीन में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पहले में कितना होगा? दो, सेकेंड सेल में आठ, आठ दो दस हो गए और तीसरे सेल में आपका सात हो जाएगा। यहाँ भी आपका नंबर ऑफ सेल कितने हो गए? तीन हो गए। नंबर ऑफ सेल आपका दोनों में सेम है, कितने कितने हैं? तीन है। तो मान लीजिए कि ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों मौजूद है। ये आपका पहला सेल, ये आपका दूसरा सेल और ये आपका तीसरा सेल है। अब आप बताइए कि न्यूक्लियस में मौजूद प्रोटॉन ही क्या कहलाता है? एटॉमिक नंबर, परमाणु क्रमांक कहलाता है, परमाणु संख्या कहलाता है। और बच गया इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन आपका बाहरी कक्षा में चक्कर लगाएगा।
यहाँ पे न्यूक्लियस के द्वारा, क्योंकि न्यूक्लियस में प्रोटॉन है, प्रोटॉन के द्वारा इलेक्ट्रॉन पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा, इसको अपने तरफ खींचेगा। तो यहाँ पे न्यूक्लियस में नंबर ऑफ प्रोटॉन जैसे जैसे बढ़ता जाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपका बढ़ते चला जाएगा। जब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपका बढ़ते चला जाएगा तो आपका जो एटम का साइज है वो कम होते चला जाएगा। ये जैसे जैसे परमाणु क्रमांक बढ़ते चला जाएगा ना, आपका एटम का साइज छोटा होते चला जाएगा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। देख लीजिए मेरा पीरियोडिक टेबल में आपका सोडियम और क्लोरीन आपका तीसरे पीरियड में है, तीसरे आवर्त में दोनों का दोनों एलिमेंट है। इसमें से किसी का भी आप एक एलिमेंट को उठा लीजिए, आपको तीन ही सेल मिलेंगे। अगर आपको हम एक क्वेश्चन दें, मान लीजिए कि दिए एल्युमिनियम, सोडियम, फास्फोरस और क्लोरीन, यहाँ पे इन चारों एलिमेंट को आपको इसके साइज के अनुसार लगाना है कि सबसे बड़ा कौन और सबसे छोटा कौन। तो सबसे बड़ा कौन होगा, तो जिसका आपका परमाणु क्रमांक मतलब न्यूक्लियस में प्रोटॉन जिसका सबसे कम होगा ना, तो उसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कम होगा, तो वो जो बाहर का जो इलेक्ट्रॉन है उसको कम खींचेगा, यानी उसका साइज बड़ा होगा। तो जिसका नंबर ऑफ प्रोटॉन कम होगा, कितना होगा, एल्युमिनियम का तेरह, सोडियम का ग्यारह, फास्फोरस का पंद्रह और क्लोरीन का सत्रह। तो यहाँ पे आपका सोडियम का जो है ना, सोडियम का सबसे कम परमाणु क्रमांक है, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी कम होगा, इसीलिए साइज सबसे बड़ा सोडियम का होगा। तो सोडियम सबसे बड़ा, उसके बाद आपका एल्युमिनियम होगा, उसके बाद फास्फोरस होगा, उसके बाद क्लोरीन होगा। इसी सवाल में अगर हम आपको आर्गन एक्स्ट्रा ऐड कर दें, आर्गन इसी क्वेश्चन में आर्गन हमको ऐड कर दें, तो क्या आप आर्गन यहाँ पे लगाओगे? क्योंकि आर्गन का एटॉमिक नंबर कितना होगा, अट्ठारह। तो इसको कैसे लगाइएगा, सबसे बड़ा आपका इस ब्लॉक का एलिमेंट हो जाएगा जो कि सोडियम है, सोडियम सबसे बड़ा होगा, उसके बाद आपका आर्गन होगा, उसके बाद ही आपका सेम हो जाएगा एल्युमिनियम, फास्फोरस और क्लोरीन। इस तरह से आपको लगाना है। तो क्या लिखना है आपको अपना नोट में, लिखना आपको है कि किसी भी आवर्त में, किसी भी पीरियड में आपका noble gas, inert gas S block के एलिमेंट को छोड़ के बाकी सभी एलिमेंट से बड़ा होता है। आपको अपने नोटबुक में इसको लिखना है। क्या बोला मैंने कि किसी भी पीरियड में, किसी भी आवर्त में आपका नोबेल गैस एस ब्लॉक के एलिमेंट को छोड़ के बाकी सभी से बड़ा होता है। क्वेश्चन में क्या पूछा था कि सोडियम से क्लोरीन की तरफ जाना है तो उसका आकार घटता है।
नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित है, निम्नलिखित में से कौन सा संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, इसमें से आपको बताना है। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन किसको बोलते हैं, एल्केन वाले को बोलते हैं, और अनसैचुरेटेड किसको बोलते हैं, एल्कीन और एल्काइन वाले को बोलते हैं। एल्केन, एल्केन का फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N plus two, और एल्कीन और एल्काइन, एल्कीन एंड एल्काइन, ये आपका क्या होता है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं दोनों। एल्केन आपका सैचुरेटेड होता है। एल्कीन का फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N, और एल्काइन का C N H two N minus two होता है। अगर ऐसे क्वेश्चन दे तो कैसे आप पकड़िएगा कि ये मेरा एल्केन है, तो यहाँ पे आपका जो हाइड्रोजन होगा ना, कार्बन के दोगुना से दो ज़्यादा होगा। देख लीजिए ये एल्केन है जो कि सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, ये आपका अनसैचुरेटेड है, एल्कीन और एल्काइन। कैसे याद कीजिएगा, जो आपका हाइड्रोजन है कार्बन के संख्या से दोगुने से दो ज़्यादा होगा। देख लीजिए कोई भी उठा लीजिए सी टू एच सिक्स, कार्बन का संख्या और हाइड्रोजन का संख्या, यहाँ पे हाइड्रोजन का संख्या कार्बन के संख्या से दोगुने से दो ज़्यादा है, दो दूना चार प्लस दो ज़्यादा है सिक्स होगा। यहाँ पर भी देख लीजिए दोगुने से दो ज़्यादा, तीन दूना छः प्लस दो, यहाँ पर देख लीजिए दोगुने से दो ज़्यादा है, तो ये आपका क्या है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा, संतृप्त हाइड्रोकार्बन होगा। कार्बन और हाइड्रोजन का संख्या आपको देख लेना है। अगर एग्जाम में पूछेगा ना कि कौन सा सैचुरेटेड है और कौन सा अनसैचुरेटेड है, मतलब कौन सा संतृप्त है और कौन सा असंतृप्त है, तो आपको हाइड्रोजन और कार्बन का संख्या देख लेना है कितना कितना है। अगर हाइड्रोजन का संख्या कार्बन के दोगुने से दो ज़्यादा होगा ना, तो वो आपका संतृप्त हो जाएगा, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन हो जाएगा, और बाकी का सभी जो बच गया वो आपका अनसैचुरेटेड में चला जाएगा। ठीक है, यही बस ध्यान रखिए, ज़्यादा दिमाग लगाने का ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन पे आते हैं, देख लीजिए पहला ऑप्शन है आपका सी एच टू, यहाँ पे आपका क्या है, हाइड्रोजन है, कार्बन के संख्या से दोगुना है, तो ये मेरा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन नहीं हो सकता है। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होने के लिए क्या बताया था मैंने, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के लिए मैंने क्या बताया था कि जो आपका हाइड्रोजन होगा ना, कार्बन के संख्या के दोगुने से दो ज़्यादा होगा। इस ऑप्शन में देख लीजिए कहाँ पे आपका दोगुने से दो ज़्यादा है। ऑप्शन नंबर सी देखिए, सी टू एच सिक्स है, कार्बन आपका दो है तो हाइड्रोजन आपका दो दूना चार प्लस दो छः है, तो यही आपका आंसर होगा।
क्या है नेक्स्ट? दंत चिकित्सक डेंटिस्ट अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं क्योंकि इस पर निर्मित जो इमेज है वो कैसा होता है। अवतल दर्पण के लिए पूछ रहा है, डेंटिस्ट के द्वारा जो उपयोग किया जाता है, तो इसमें आपका जो इमेज है आभासी और बड़ा होता है। ऐसा क्यों होता है? अवतल दर्पण में केवल एक ही ऐसा केस है जब आपका इमेज आभासी मतलब वर्चुअल और इरेक्ट बनता है और बड़ा बनता है। कौन सा वो कंडीशन है? जब आपका ऑब्जेक्ट फोकस और पोल के बीच रखा हो, मतलब फोकस और ध्रुव के बीच रखा हो। देखिए इमेज दिखाते हैं आपको हम। ये है आपका, ये है आपका फोकस, ये है आपका पोल, ध्रुव। ऑब्जेक्ट जब आपका इन दोनों के बीच में रखा हो ना, तो इसका इमेज दर्पण के पीछे बनता है, और वो भी कैसा बनता है? सीधा बनता है, इरेक्ट बनता है। सीधा को इरेक्ट बोलेंगे। और कैसा बनेगा? ये देखिए डॉटेड लाइन है, मतलब ये आभासी बन रहा है, वर्चुअल बन रहा है, वर्चुअल बन रहा है। और साइज में कैसा है? देखिए ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये आपका इमेज है। ऑब्जेक्ट से बड़ा बन रहा है तो लार्ज बनेगा, इनलार्ज होगा। ये आपका कंडीशन हो गया इनलार्ज। जब भी ऑब्जेक्ट आपका फोकस और पोल के बीच रहे अवतल दर्पण में, तो सीधा, आभासी और बड़ा। आपका अवतल दर्पण हो या फिर उत्तल दर्पण हो, कॉनकेव हो या फिर कॉन्वेक्स हो, जब भी वर्चुअल इमेज बनता है ना, तो उसका जो इमेज है वो आपका सीधा ही बनता है, इरेक्ट बनता है, आपको याद रखना है। और जब भी इमेज आपका रियल बनता है ना, तो आपका उल्टा ही बनता है, इन्वर्टेड बनता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी, आभासी लेकिन बड़ा, वर्चुअल बनेगा, लार्ज बनेगा और इरेक्ट बनेगा, सीधा बनेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? निम्नलिखित में से किसे कोशिका का शक्तिगृह power house of the cell कहा जाता है? तो power house of the cell mitochondria को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell क्यों कहते हैं? उससे पहले आप एक चीज़ बताइए, ये है आपका न्यूक्लियस और ये है आपका सेल मेम्ब्रेन, कोशिका झिल्ली। तो जो लिक्विड आपका न्यूक्लियस में भरा रहेगा, ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में जो आपका लिक्विड भरा रहा है इसको हम क्या बोलेंगे? और जो लिक्विड आपका न्यूक्लियस के बाहर भरा रहे इसको हम क्या बोलेंगे? तो जो लिक्विड आपका न्यूक्लियस में भरा रहता है ना, केंद्रक में भरा रहता है, उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोप्लाज्म। और हिंदी में केंद्रक द्रव्य बोलते हैं, केंद्रक द्रव्य।
और जो लिक्विड आपका न्यूक्लियस से बाहर भरा रहता है इसको हम क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। और हिंदी में कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य। यहाँ पे देख लीजिए, जब भी ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है तो आपका पायरुवेट और दो एटीपी एनर्जी यहाँ से विमुक्त होता है, निकलता है, दो एटीपी एनर्जी और पायरुवेट में टूटता है। इतना सारा केस आपको कहाँ पे होता है? साइटोप्लाज्म में होता है, कोशिका द्रव में होता है। अब इधर साइटोप्लाज्म के बाद अब आपका माइटोकॉन्ड्रिया आ जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया इसी साइटोप्लाज्म में तैरता रहता है। अब आपका माइटोकॉन्ड्रिया में आ गया। ये पायरुवेट जब भी माइटोकॉन्ड्रिया में आता है तो आपका एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, वायवीय श्वसन होता है, जिसको कि हम क्रेब्स चक्र भी बोलते हैं। इस क्रेब्स चक्र में आपका पायरुवेट से 36 एटीपी एनर्जी जनरेट होता है, ऊर्जा मिलता है। यहाँ से 36 एटीपी और यहाँ से 2 एटीपी, टोटल आपका 38 एटीपी एनर्जी निकलता है। कहाँ से? माइटोकॉन्ड्रिया से। इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो आपका माइटोकॉन्ड्रिया है कोशिका का शक्तिगृह, power house of the cell कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया का खोज किसने किया था? अल्टमैन ने किया था, अल्टमैन। और माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया था? बेंडा ने दिया था। अल्टमैन और बेंडा नाम सुने होंगे, माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड है। तो अल्टमैन इसका खोजकर्ता थे माइटोकॉन्ड्रिया का, लेकिन जो बेंडा है इसका नामकरण किया था, माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था। ऑप्शन नंबर बी है राइबोसोम। राइबोसोम का मेन काम है प्रोटीन संश्लेषण करना, प्रोटीन को बनाना। राइबोसोम के बारे में जब आपको डिटेल पढ़ाएंगे तो आपको seventy S, eighty S ribosome के बारे में बताएंगे। एस क्या है? ये है आपका, अ, सेटलमेंट कोएफिशिएंट, बाद में बताएंगे जब आपको राइबोसोम पढ़ाएंगे। नेक्स्ट है आपका सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम आपका सेल डिवीजन के लिए इंपॉर्टेंट होता है, कोशिका विभाजन के लिए इंपॉर्टेंट होता है। और राइबोसोम का खोज किसने किया था? पैलेड ने किया था, Palade, P A L A D E, Palade ने किया था। नेक्स्ट है ऑप्शन लाइसोसोम। लाइसोसोम का खोज किसने किया था? सी डी दुबे ने किया था, सी डी दुबे। ठीक है, लाइसोसोम को हम आत्मघाती थैली बोलते हैं। नेक्स्ट क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सरल ऊतक है? मतलब सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा नहीं है। इनमें से पूछ रहा है कौन सा नहीं है सिंपल परमानेंट टिश्यू।
देख लीजिए यहाँ पे प्लांट टिश्यू आपका दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका मेरिस्मेटिक टिश्यू, एक होता है आपका परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू में ही सिंपल परमानेंट टिश्यू और कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू दो प्रकार के होते हैं। सिंपल का मतलब सरल अस्थायी ऊतक और जटिल अस्थायी ऊतक। सिंपल परमानेंट टिश्यू मतलब सरल अस्थायी ऊतक में आपका पारेनकाइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेनकाइमा आती है। कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू में मतलब जटिल अस्थायी ऊतक में आपका जाइलम और फ्लोएम आते हैं। पारेनकाइमा आपका किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है? पारेनकाइमा टिश्यू तो आपका फूड स्टोरेज के लिए इंपॉर्टेंट है पेड़ पौधे में। कोलेनकाइमा टिश्यू किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है? तो पौधे में लचीलापन के लिए इंपॉर्टेंट है, लचीलेपन के लिए। स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है? तो पेड़ पौधे में जो कठोरता है ना, हार्डनेस, आपका स्क्लेरेनकाइमा के कारण ही आती है। जाइलम ये आपका कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू है, मतलब जटिल अस्थायी ऊतक है। जाइलम ज और ल से बताए थे कि जड़ से आपका पत्तियों तक जल लेके जाता है, वाटर लेके जाता है जाइलम। और फ्लोएम आपका जड़ से, रूट से पत्तियों तक आपका मिनरल्स, खनिज को लेके जाता है आपका फ्लोएम। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित धातुओं में से कौन सा धातु कमरे के तापमान पे, रूम टेम्परेचर पे द्रव अवस्था में लिक्विड स्टेट में होता है? धातु के बारे में पूछ रहा है, तो धातु है आपका पारा। अगर यहीं पे अधातु पूछता, नॉन मेटल के बारे में पूछता और रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है तो वो होता है आपका ब्रोमीन। अधातु में आप ब्रोमीन मारते और धातु में आपका मरकरी होता है। अब बात आ गए मरकरी का, पारे का, तो मरकरी का सिंबल संकेत क्या होता है? एच जी। एटॉमिक नंबर कितना होता है पारे का? 80। ये आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है पारा। पारे का अयस्क क्या होता है? सीनेबार। एग्जाम में कितनी बार पूछा भी है। सीनेबार अयस्क है आपका पारे का, पारा का। मरकरी को हम क्विक सिल्वर के नाम से भी जानते हैं, क्विक सिल्वर इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको। पारा का, मरकरी का आपेक्षिक घनत्व रिलेटिव डेंसिटी कितना होता है? 13.6 होता है। इसको भी ये ध्यान में रखना है। आपेक्षिक घनत्व रिलेटिव डेंसिटी 13.6। पारा आपका थर्मामीटर में भरा जाता है, जो पहले आता था ना पेंसिल के आकार का शीशे का बना होता था थर्मामीटर, उसी थर्मामीटर में आपका पारा भरा होता था, मरकरी भरा होता था।
बैरोमीटर में पारा भरा जाता है, मरकरी भरा जाता है। एग्जाम में बैरोमीटर से क्वेश्चन पूछता है कि मान लीजिए ये आपका बैरोमीटर है, इसमें आपका पारा भरा हुआ है, पूछता है कि जब मरकरी का जो लेवल है धीरे धीरे ऊपर जाता है तो क्या चीज़ का संकेत है। तो जब भी मरकरी का लेवल धीरे धीरे ऊपर जाता है ना तो मौसम साफ होता है, ये पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन पूछता है जब पारे का लेवल धीरे धीरे नीचे आता है तो क्या होता है, तो बारिश आने का संभावना होता है। तीसरा कंडीशन पूछता है कि जब पारे का लेवल एकाएक नीचे गिरता है तो क्या होता है, तो एकाएक जब भी नीचे गिरेगा ना तो तूफान आने का खतरा रहता है। बैरोमीटर से आपको तीनों कंडीशन याद रखना है। आपका फर्स्ट ऑप्शन है कौन सा, लेड। लेड के बारे में बता दीजिए, लेड का एटॉमिक नंबर कितना होता है, बयासी। सिंबल का होता है लेड का पीबी, पीबी से दर्शाते हैं इसको हम। लेड आपका पी ब्लॉक का एलिमेंट है, चौदहवें ग्रुप का, चौदहवें समूह का। आपको ट्रिक याद है चौदहवें समूह का, कहे सीता जी जी सुनो प्रभु, यही ट्रिक था। कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आपका टीन और लेड। लेड का अयस्क क्या नाम है? लेड का अयस्क है आपका गैलेना। गैलेना इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। गैलेना के अयस्क से ही आपका लेड प्राप्त होता है। ये ऑप्शन में दिख रहा होगा आपको टीन और लेड। टीन और लेड से कुछ बनता है क्या? बनता है फ्यूज वायर। फ्यूज वायर आपका लेड और टीन का मिश्रण से ही बनता है। ऑप्शन नंबर सी है टंगस्टन। टंगस्टन का सिंबल क्या होता है? डब्लू। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। संकेत इसका टंगस्टन का डब्लू होता है। एटॉमिक नंबर 74 होता है और ये भी आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है। ऑप्शन नंबर डी है आपका कौन सा? ब्रोमीन। तो ब्रोमीन आपका सत्रहवां ग्रुप हैलोजन समूह का तत्व है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेटीन। फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 9, क्लोरीन का 17, ब्रोमीन का 35, आयोडीन का 53 और एस्टेटीन का 85 होता है। ब्रोमीन का आपको एक हम कंपाउंड बताया था, कौन सा? A G B R, silver bromide. इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? फोटोग्राफी में इस्तेमाल किया जाता है सिल्वर ब्रोमाइड का। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा फोटोग्राफी में।
एक चीज़ और बताए थे हम, सिल्वर आयोडाइड का। सिल्वर आयोडाइड इसका इस्तेमाल कहाँ पे करते हैं? आर्टिफिशियल रेन के लिए किया जाता है सिल्वर आयोडाइड का। बात आ गया सिल्वर का, तो सिल्वर का एटॉमिक नंबर कितना होता है? 47। सैंपल होता है एजी। सिल्वर का अयस्क का क्या नाम है? अर्जेंटाइट। क्या? अर्जेंटाइट। सिल्वेनाइट नहीं, सिल्वेनाइट आपका गोल्ड का अयस्क है। नेक्स्ट है टंगस्टन का गलनांक मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? तो टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट होता है 3380 डिग्री सेंटीग्रेड। टंगस्टन के बारे में बता चुके हैं आपको कि टंगस्टन का सिंबल डब्लू होता है, एटॉमिक नंबर 74 होता है। ये भी आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है। कौन से ब्लॉक का? डी ब्लॉक का। और डी ब्लॉक में टोटल कितने एलिमेंट होते हैं? 40 एलिमेंट होते हैं, 40 तत्व होते हैं डी ब्लॉक में आपका। डी ब्लॉक का मिनिमम आपको 21 से 30 तक, 21 से लेके 30 तक जो ऊपर ऊपर वाला है इसका आपको एटॉमिक नंबर परमाणु क्रमांक याद होना चाहिए। 21 का scandium, tritium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और जिंक। ये आपका 21 से लेकर 30 तक है, ये आपको मिनिमम याद होना चाहिए डी ब्लॉक का एलिमेंट। नेक्स्ट क्या है, कॉपर के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो कॉपर के एक अणु में 6.023 इंटू टेन के पावर 23 अणु होते हैं। अगर यहीं पे दो अणु होता इस, इसमें दो से मल्टीप्लाई हो जाता। ये आपका अवोगाद्रो नंबर कहलाता है। अब बात आ गया कॉपर का। कॉपर का सिंबल क्या होता है? C U, C U, atomic number 29। ये भी आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है। कॉपर का अयस्क कौन कौन सा होता है, कल भी बताए थे आपको हम। क्यूपराइट, अजूराइट, मालसाइट किसका अयस्क है? कॉपर का अयस्क है। कॉपर से बहुत सारे यौगिक बनते हैं, बहुत सारे कंपाउंड बनते हैं, जैसे कि कॉपर और जिंक से क्या बनता है? ब्रास बनता है। क्या बोलते हैं ब्रास को हम? पीतल बोलते हैं। कॉपर और टीन से क्या बनता है? ब्रॉन्ज बनता है। और ब्रॉन्ज को हम क्या बोलते हैं? कांसा बोलते हैं। एक होता है जर्मन सिल्वर, नाम सुने होंगे जर्मन सिल्वर। जर्मन सिल्वर में क्या क्या चीज़ मौजूद होता है? Copper plus zinc plus nickel, तीनों मौजूद होता है। जर्मन सिल्वर है तो इसमें सिल्वर मौजूद नहीं होता है। कितने टाइम पूछा हुआ है, और स्टूडेंट लोग सिल्वर जिसमें ऑप्शन होता है उसमें मार्क निकाल आते हैं, जो कि गलत है। तो जर्मन सिल्वर में आपका सिल्वर नहीं होता है, कॉपर, जिंक और निकेल होता है।
आप एक नाम सुने होंगे नीला थोथा। नीला थोथा को हम ब्लू विट्रोल के नाम से जानते हैं, ब्लू विट्रोल के नाम से। क्या होता है formula? Copper sulphate, cupric sulphate जिसको बोलते हैं, फाइव एच टू ओ इसका फार्मूला होता है। कुछ दिन पहले आपको हम बताए थे सोडियम कार्बोनेट के साथ, सोडियम कार्बोनेट के साथ कितने अणु होते हैं जल का? दस अणु होते हैं आपका जल का। पूछा गया है कि एक धावन सोडा के अणु में जल के कितने अणु होते हैं, तो आपका दस अणु होते हैं। सेम इसी तरह पूछ सकता है आपका ब्लू विट्रोल में, नीला थोथा में। एक होता है आपका ग्रीन विट्रोल, हरा कशिश जिसको हम बोलते हैं, नीला थोथा, सॉरी हरा थोथा बोलते हैं। उसका फॉर्मूला क्या होता है? F E S O four dot seven H two O होता है। ये होता है आपका हरा कशिश का। एक होता है आपका वाइट कशिश, श्वेत कशिश का zinc sulphate, zinc sulphate dot seven H two O. तीनों का याद रखना है, श्वेत कशिश, हरा कशिश और आपका नीला कशिश का। कॉपर और एल्युमिनियम, कॉपर प्लस एल्युमिनियम मिलके रोल्ड गोल्ड का निर्माण करते हैं। कॉपर आपका नब्बे परसेंट और एल्युमिनियम आपका दस परसेंट होता है रोल्ड गोल्ड में। नेक्स्ट क्या है? न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत, ऑक्टेट रूल केवल कहाँ तक लागू होता था? तो न्यूलैंड का अष्टक रूल, ऑक्टेट रूल केवल कैल्शियम तक लागू होता था, उसके बाद फेल हो जाता था। ऑक्टेट रूल इसमें बताया जाता था कि प्रत्येक पहला एलिमेंट उसके आठवें एलिमेंट से सेम गुणधर्म रखता है, सेम केमिकल प्रॉपर्टीज रखता है। कैल्शियम एटॉमिक नंबर कितना होता है? बीस, पोटेशियम उन्नीस, सोडियम ग्यारह, क्लोरीन सत्रह। आपको कुछ दिन पहले हम आपको रिएक्टिव सीरीज बताए थे, क्या थे? सक्रियता श्रेणी। क्या बताए थे उसमें आपको हम? आ, काशीनाथ का माली, काशीनाथ का माली आलू जरा फीके पकाता है, पकाता है, कौन है, कौन है, आगे आओ। ये ट्रिक था। Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold. ये आपका रिएक्टिव सीरीज था। सबसे कम रिएक्टिव था आपका गोल्ड, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव था आपका पोटेशियम।
इसमें आपका पोटेशियम, सोडियम और कैल्शियम ये आपका ठंडा जल, गर्म जल और भाप तीनों के साथ रिएक्शन करता है। मैग्नीशियम आपका ठंडे जल के साथ रिएक्शन नहीं करता है, बाकी आपका गर्म जल और भाप दोनों के साथ रिएक्शन करता है। एल्युमिनियम, जिंक और आयरन ये आपका ठंडा जल और गर्म जल दोनों के साथ रिएक्शन नहीं करता है, केवल स्टीम के साथ, केवल भाप के साथ रिएक्शन करता है एल्युमिनियम, जिंक और आयरन। कैल्शियम के बारे में कुछ और आपको हम बता देते हैं, एग्जाम में पूछते रहता है। कैल्शियम सिंबल आपका सी ए, एटॉमिक नंबर कितना होता है? 20। कौन से ग्रुप का एलिमेंट होता है कैल्शियम? तो सेकेंड ग्रुप का। कौन सा? बेटा, मांगे, कार, स्कूटर, बाप, राजी। ये आपका ट्रिक था सेकेंड ग्रुप का, सेकेंड समूह का। Beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium और रेडियम। बेरिलियम का 4 एटॉमिक नंबर, मैग्नीशियम का 12, कैल्शियम का 20, स्ट्रोंशियम का 38, 56 और इसका 88। कैल्शियम के कंपाउंड से एग्जाम में क्वेश्चन बनते रहता है। कैल्शियम के यौगिक से एक होता है आपका क्विक लाइम, सी ए ओ जिसको हम बोलते हैं। एक होता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, एक किसका फॉर्मूला होता है? बुझा हुआ चूना का। Bleaching powder C A O C L two किसका फॉर्मूला होता है? ब्लीचिंग पाउडर का, विरंजक चूर्ण का। Gypsum C A S O four dot two H two O किसका फॉर्मूला होता है? जिप्सम का। Plaster of Paris C A S O four dot half H two O, ये आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला होता है। Calcium carbide C A C two, इसका इस्तेमाल फलों को पकाने के लिए किया जाता है, सी ए सी टू का, जिसको कि हम कैल्शियम कार्बाइड बोलते हैं। चलिए हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? एक वस्तु को एक अवतल दर्पण कॉनकेव मिरर के सामने फोकस बिंदु पर रखा गया है, तो निर्मित होने वाला प्रतिबिंब इमेज क्या होगा वो आपको बताना है। कहाँ रखा गया है वस्तु? फोकस पे रखा गया है। देख लीजिए आपका ऑब्जेक्ट रखा हुआ है कहाँ पे? फोकस पे। तो इसका इमेज किधर बनेगा? इसका इमेज बनेगा अनंत पे। कैसा बनेगा? बड़ा बनेगा और उल्टा बनेगा, मतलब इन्वर्टेड, उल्टा, और रियल बनेगा। रियल क्यों बनेगा? कि जिधर आपका मिरर का साइड है उसी तरह बनेगा। मिरर के पीछे बनता तब आपका कैसा होता?
वर्चुअल होता, आभासी होता, लेकिन इमेज आपका मिरर के साइड में ही बन रहा है तो आपका रियल होगा। आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि जब भी रियल इमेज बनेगा दर्पण में तो आपका इन्वर्टेड होगा, उल्टा होगा, चाहे आपका कॉन्केव मिरर हो या फिर कॉन्वेक्स मिरर हो, यानी आपका अवतल दर्पण हो या फिर उत्तल दर्पण हो। और क्या बनेगा, वस्तु से बड़ा होगा, बड़ा बनेगा, इनलार्ज बनेगा। इनलार्ज आपका अवतल दर्पण के केस में तीन टाइम बनता है। जब भी ऑब्जेक्ट आपका सेंटर पे होता है ना, तो आपका इमेज उसी के बराबर बनता है, लेकिन उल्टा होता है। इसके आगे मान लीजिए सेंटर और फोकस के बीच में आपका वस्तु रखा गया है ना, तो आपका इमेज इस वस्तु से बड़ा बनेगा। एक आपका फोकस पे रखा है तब पर भी वस्तु आपका बड़ा बनेगा, और एक आपका जब फोकस और यहाँ पे पोल है, ये दोनों के बीच में रखा जाता है ना, तब पर भी बड़ा बनता है। लेकिन इस केस में आपका वस्तु रियल नहीं बनता है, ये आपका वर्चुअल हो जाता है, मिरर के पीछे बनता है, जो कि आपको हम बता चुके हैं पहले। तो इसका ऑप्शन क्या दिया हुआ था, इसका ऑप्शन है आभासी और उल्टा, आभासी और सीधा, वास्तविक और सीधा, और वास्तविक और उल्टा। तो किसका पूछा था, फोकस दूरी पे। तो फोकस दूरी पे आपका वास्तविक और उल्टा बनेगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आवश्यक नहीं है। तो सूर्य का प्रकाश इंपॉर्टेंट है प्रकाश संश्लेषण के लिए, क्लोरोफिल भी आवश्यक है, कार्बन डाइऑक्साइड भी आवश्यक है, लेकिन ऑक्सीजन आवश्यक नहीं है। ऑक्सीजन तो बाई प्रोडक्ट निकलता है, उत्पाद निकलता है प्रकाश संश्लेषण में। एग्जाम में पूछता है प्रकाश संश्लेषण से ये रासायनिक परिवर्तन है या भौतिक परिवर्तन है, तो प्रकाश संश्लेषण आपका रासायनिक परिवर्तन होता है। आप अपना नोट कॉपी में छाप लीजिएगा जो जो चीज़ हम बता रहे हैं प्रकाश संश्लेषण के बारे में। प्रकाश संश्लेषण में आपका इन्वायरमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड और जो रूट से, जड़ से जो पानी अवशोषित होता है, उससे सूर्य के प्रकाश के उपस्थिति में क्या बनाता है, ग्लूकोज, वाटर और ऑक्सीजन का निर्माण होता है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, समीकरण equation six C O two plus बारह अणु एच टू ओ का मिलके सनलाइट के प्रेजेंस में, सनलाइट के प्रेजेंस में इंपॉर्टेंट है। Glucose C six H twelve O six plus six अणु आपका वाटर का और सिक्स अणु आपका ऑक्सीजन का बनाता है। ये इक्वेशन आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम में इस इक्वेशन से क्वेश्चन और क्या बनता है कि जो आपका कार्बन है, कार्बन का यहाँ पे क्या हुआ है, तो कार्बन से आपका CO2 से आपका बना है glucose C six H twelve O six, और आपका वाटर से एच टू ओ से क्या बना है, ऑक्सीजन बना है। तो यहाँ पे आपका कार्बन का रिडक्शन हुआ है, अपचयन हुआ है। याद रखिएगा कि कार्बन का यहाँ पे रिडक्शन हुआ है, अपचयन हुआ है, और यहाँ पे वाटर का क्या हुआ है, ऑक्सीडेशन हुआ है, उपचयन हुआ है। प्रकाश संश्लेषण के लिए जो रेड कलर का तरंगदैर्ध्य का जो प्रकाश होता है ना, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कौन सा? रेड कलर वाला जो वेवलेंथ होता है। रेड के बाद उसके बाद ब्लू वाला इम्पोर्टेंट है। दो कलर इम्पोर्टेंट है, लाल और नीला। सबसे ज़्यादा कौन अच्छा है? रेड कलर वाला प्रकाश संश्लेषण के लिए सबसे बेस्ट है। प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या इम्पोर्टेंट होता है पेड़ पौधों में? क्लोरोफिल। और क्लोरोफिल में कौन सा मिनरल पाया जाता है? मैग्नीशियम होता है क्लोरोफिल में, आपको हम बता चुके हैं। और जिंक कहाँ पे होता है? जिंक आपका इंसुलिन में होता है और हीमोग्लोबिन में आपका आयरन होता है। इतना सारा चीज़ आप प्रकाश संश्लेषण से याद रखिएगा। चलिए आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं। अगर आपको क्लास पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा। अगर चैनल पर पहले बार आए हुए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।